अगर कच्चे चावल से हेल्दी और कुछ कम समय में बनने वाला टेस्टी नाश्ता बनाना सोच रहे हैं तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बनकर के तैयार होता है। बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को यह नाश्ता बहुत पसंद आता है। इसी के साथ हम बनाएँगे सर्व करने वाली बहुत ही टेस्टी सी चटनी, जिस चटनी को आप रोटी, पराठा या फिर चावल के साथ भी खा सकते हैं। आप इसे फ्रिज में रख करके 10 से 15 दिन तक के लिए स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी खराब नहीं होता है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा।
तो
आज का नाश्ता बनाने के लिए मैं यहाँ पे ली हूँ आधा कप कच्चा चावल। जो आपके घर में रेगुलर चावल इस्तेमाल होते हैं ना, उसी चावल का आप इस्तेमाल कीजिएगा। जितना आप चावल इस्तेमाल कर रहे हैं उतना ही आप मसूर दाल का इस्तेमाल कीजिएगा। जो लाल वाली दाल होती है ना, उसे हम मसूर की दाल बोलते हैं। तो मैं यहाँ पे आधा कप चावल का इस्तेमाल की हूँ और आधा कप मसूर की दाल इस्तेमाल की हूँ। इन्हें अच्छे तरीके से धो करके एक से दो घंटे के लिए फूलने के लिए छोड़ दें। अगर आप इस नाश्ते को सुबह में बनाना चाहते हैं तो रात में ही चावल और दाल को फूलने के लिए छोड़ दें। चावल और मसूर की दाल जब अच्छे तरीके से फूल जाएँगे, इन्हें मिक्सर के जार में डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक। इसके अलावा हम यहाँ पे किसी भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसे पीसने के लिए आपको जितना पानी का आवश्यकता हो उतना ही पानी का इस्तेमाल करें। मैं इसे पीसने के लिए एक कप पानी का इस्तेमाल की हूँ। इन्हें अच्छे तरीके से पीस करके एक बोल में निकाल लेंगे और देखिए इतना ही गाढ़ा बैटर बना करके तैयार कीजिएगा। इससे ज़्यादा पतला और इससे ज़्यादा मोटा बिल्कुल भी बैटर को मत रखिएगा। तो इसे पीसने के लिए मैं यहाँ पे एक कप पानी का इस्तेमाल की हूँ, क्योंकि आधा कप चावल और आधा कप मसूर दाल का इस्तेमाल की थी। और देखिए अच्छे तरीके से पीस लेंगे। अब इसे हम साइड में रख लेते हैं और चलिए चटनी बनाते हैं। इस चटनी को बनाने के लिए बस आपको पाँच मिनट का ही समय लगने वाला है। गैस पर चढ़ाते पैन पैन में डालेंगे बस एक छोटा चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। दो चम्मच इसमें हम डालेंगे उड़द की दाल, चार चम्मच मूंगफली डालेंगे, दो चम्मच डालेंगे चना दाल। ये रोस्टेड चना नहीं है, बस जो हम चना दाल से तड़का बनाते हैं ना, बस वही वाला चना दाल है। चना दाल और डालने के बाद इन सभी चीज़ों को हम एक से दो मिनट के लिए भुनेंगे। यानी कि जैसे ही मूंगफली हल्का सा क्रैकल हो जाए, बस हमें मूंगफली और सारे दाल को अच्छे तरीके से बस एक से दो मिनट के लिए ही भुनना है। तो गैस का फ्लेम आप मीडियम रखिएगा ताकि ये बिल्कुल भी ना जले। जैसे ही मूंगफली हल्के से आपको चटकने से लगने लगे कि जब मूंगफली चटक रही है तो हम इसमें डाल देंगे एक प्याज बारीक कट किया हुआ, सात से आठ लहसुन की कलियाँ डाल देंगे। आपको चटनी को जितना तीखा बनाना है उसके हिसाब से आप हरी मिर्च का इस्तेमाल करें। मैं यहाँ पे दो हरी मिर्ची डाली हूँ, अभी इन्हें अच्छे तरीके से हम भुनेंगे। तो बस इसे भी भुनने के लिए, यानी कि प्याज को भुनने के लिए भी ज़्यादा समय हमें बिल्कुल भी नहीं लगेगा। बस इस तरीके से जब प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाए, गैस को आप बंद कर दे। थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे कड़ी पत्ता। अब इसे आप अच्छे तरीके से सबसे पहले ठंडा होने दें। जैसे ही ये ठंडा हो जाएगा, इसे हम मिक्सर के जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। क्योंकि अब इन सारे चीज़ों को हम पीसेंगे तो सबसे पहले इन्हें ठंडा कर ले। जैसे ही ठंडा हो जाएगा, इसे मिक्सर के जार में डाल लेंगे। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे नमक। अभी तक मैं यहाँ पे नमक का इस्तेमाल नहीं की हूँ तो आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। चटनी में अच्छा सा कलर आ जाए, इसके लिए आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल करेंगे। चटनी को चटपटा बनाने के लिए आधा छोटा चम्मच नींबू का रस इस्तेमाल करेंगे।
अब इसमें आपको जितना पानी डालना हो उसके अनुसार से आप पानी डालें, यानी कि चटनी आपको कितनी गाढ़ी और कितनी पतली बनानी है उसके अनुसार से आप पानी डालें। मैं यहाँ पे पूरा आधा कप पानी का इस्तेमाल की हूँ, फिर भी देखिए चटनी इतनी गाढ़ी बनी हुई है। चम्मच से उठाने से यह बहुत अच्छे तरीके से उठ जा रहा है। अब चटनी में हम तड़का लगाएँगे। तड़का लगाने के लिए मैं बहुत ही सिंपल तरीके से तड़का लगाऊँगी। सबसे पहले एक चम्मच तेल को गर्म कर लेंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, आधा छोटा चम्मच राई डालेंगे, थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल करके बस बहुत ही सिंपल सा तड़का लगाएँगे। इस तरीके से चटनी का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। चटनी हमारी बन करके तैयार हो चुकी है। आप इसे पूरी पराठा या फिर चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो अब हम बैटर रखे हुए थे। अब इसमें हम डालेंगे एक चौथाई टीस्पून बेकिंग सोडा। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आधा छोटा चम्मच इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच इसमें डाल देंगे नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो चावल को पीसते समय आप एक से दो बड़ा चम्मच दही का इस्तेमाल कर ले। अब इन्हें अच्छे तरीके से अब मिक्स कर लेंगे। बैटर हमारा पूरी तरीके से बन करके तैयार हो चुका है। चलिए अब नाश्ते को बनाते हैं। आज का नाश्ता मैं सिंपल डोसे के जैसा बनाने वाली हूँ। इसके लिए पैन में सबसे पहले थोड़ा सा तेल डाल करके इसे पोंछ ले। पैन में बिल्कुल भी ज़्यादा तेल नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, नहीं तो बैटर को आप बिल्कुल भी फैला नहीं पाइएगा। एक से डेढ़ कड़छी बैटर को डालें और आपको जितना पतला या मोटा बनाना है उसके अनुसार से फैला लें। याद रहे कि तवा अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए। जैसे ही इसमें बबल्स आ जाएँगे, एक चम्मच तेल या फिर घी का इस्तेमाल करें। मैं इस नाश्ते को बहुत सिंपल तरीके से बना रही हूँ। अगर आप इस नाश्ते को और हेल्दी बनाना चाहते हैं तो इसके बीच में आप पनीर या फिर चीज़ या फिर आपको जो भी सब्ज़ी खाना पसंद है उसको थोड़ा सा भून करके इसके बीच में डाल करके भी बना सकते हैं। उससे भी ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है। लेकिन अगर आपको टाइम कम है तो इस तरीके से सिंपल तरीके से आप नाश्ते को बना लें। और देखिए दोनों तरफ़ से बस नाश्ते को गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखते हुए अच्छे तरीके से सेकेंगे। एक बार जैसे ही तवा गर्म हो जाएगा, गैस का फ्लेम आप मीडियम कर दिए। और देखिए एक एक करते हुए मैं यहाँ पे इतने सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर लूँगी। आधा कप चावल और आधा कप मसूर की दाल के करीबन आप सात से आठ नाश्ते को बना करके तैयार कर सकते हैं। और हाँ, इस नाश्ते को आप इसी चटनी के साथ सर्व करें और नाश्ते को गर्मा गर्म सर्व करें तो नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अगर मेरी आज की रेसिपी आप लोग को पसंद आई हो, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा।
अगर नाश्ते में कुछ अलग टाइप का नाश्ता बनाना सोच रहे हैं तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। आज का नाश्ता हम गेहूँ के आटे से बना करके तैयार करेंगे। तो आप इस नाश्ते को बच्चों को टिफ़िन दे सकते हैं। सुबह में कुछ अलग टाइप का नाश्ता बनाना हो तो इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही फटाफट से और बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बन करके तैयार होता है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी, वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो जैसा कि आज का नाश्ता बनाने वाले हैं गेहूँ के आटे से, तो सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में ले रही हूँ एक कटोरी गेहूँ का आटा, जिससे हम घर में रोटी बनाते हैं। नाश्ते को हेल्दी और टेस्टी बनाने के लिए दो चम्मच बेसन का इस्तेमाल करेंगे। इसी के साथ थोड़ा सा बारीक कट के हुआ हरा धनिया और कड़ी पत्ता इस्तेमाल करूँगी।
आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और इसी के साथ हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके अच्छे तरीके से इन्हें घोल लेंगे। याद रहे कि इसमें किसी भी प्रकार का लम्स या गुठली नहीं होना चाहिए, इसीलिए इसमें सबसे पहले थोड़ा थोड़ा सा पानी डालें और इसको अच्छे तरीके से मिक्स करें, क्योंकि अक्सर बेसन में गांठें गुठलियाँ बन जाती है ना, तो थोड़ा थोड़ा सा पानी डालें और इसको अच्छे तरीके से आप मिक्स कर लें। एक कटोरी गेहूँ के आटे के लिए और दो चम्मच बेसन के लिए मैं यहाँ पे टोटल डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल की हूँ। तो देखिए कुछ इस तरीके से एकदम पतला सा बैटर जो है ना आप बना करके तैयार कर लें। बैटर बन चुका है, अब इसे साइड में रख देते हैं और चलिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर चढ़ा ले पैन, पैन में डाल दे एक छोटा चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा आधा छोटा चम्मच राई डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच खरा जीरा डालेंगे। इन्हें अच्छे तरीके से क्रैकल हो जाने देंगे। जैसे ही ये क्रैकल हो जाएँगी दो हरी मिर्ची डाल देंगे बारीक कट किया हुआ, एक प्याज डाल रही हूँ बारीक कट किया हुआ। बच्चे आपके जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उसके अनुसार से हरी मिर्ची का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। प्याज डालने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए प्याज को एक मिनट के लिए भून लेंगे। जैसे ही प्याज थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा चार चम्मच डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ गाजर। गाजर को डालने के बाद अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और बस एक मिनट के लिए गाजर को भी पका लेंगे। एक चौथाई टीस्पून हल्दी डालेंगे और नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अभी अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा इसमें से हम दो चम्मच जो है ना फिलिंग जो हम बना रहे हैं उसमें से दो चम्मच फिलिंग एक कटोरी में निकाल करके हम इसे साइड में रख लेंगे। अब मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच बारीक कट किया हुआ बीन्स। आपके पास जो भी सब्जी है जैसे कि पत्ता गोभी होगा तो पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं, शिमला मिर्च है तो उसे भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच डाल देंगे गरम मसाला। बीन्स डालने के बाद एक मिनट के लिए बीन्स को भी हम पका लेंगे। यानी कि आपके घर में जो भी सब्जी है या फिर बच्चों को जो भी सब्जी खाना पसंद है उसका इस्तेमाल आप बहुत आराम से कर सकते हैं। अब जैसे ही बीन्स थोड़े से पक जाएंगे इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच टमाटो केचप। अगर आप टमाटो केचप डालना चाहते हैं तो टमाटो केचप का इस्तेमाल कर ले या फिर सजवान चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टमाटो केचप डालने के बाद इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे, गैस को बंद कर देंगे। हमारी टेस्टी से फिलिंग बन करके तैयार हो चुकी है। अब जो दो चम्मच फिलिंग जो हम बाहर निकाले हुए थे कटोरी में उसे हम बैटर में डाल देंगे और अच्छे तरीके से फेंट लेंगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए ना हम दही का इस्तेमाल कर रहे हैं और ना ही बेकिंग सोडा का, फिर भी ये नाश्ता बहुत ही सॉफ्ट बन करके तैयार होता है। अब देखिए इतना ही पतला जो है आप बैटर को बना करके तैयार कीजिएगा, यानी कि चम्मच या फिर करछी को ये थोड़ा सा अच्छे तरीके से कोट कर ले। इसी तरीके से पतला सा आप बैटर बना करके तैयार कीजिएगा। नाश्ते को बनाने चलते हैं। गैस पर चढ़ा दे पैन। पैन में बस थोड़ा सा तेल या फिर बटर डाल सकते हैं, घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक से डेढ़ करछी बैटर को डालें और चारों तरफ अच्छे तरीके से फैला दे। याद रहे कि नाश्ते को बनाने के लिए पैन जो है अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए। आप तवे पर भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए नाश्ते को बनाइएगा। जैसे ही एक साइड नाश्ता पक जाएगा इसके साइड को हम चेंज कर लेंगे और दूसरी साइड से भी नाश्ते को अच्छे तरीके से हम सेक लेंगे। अब जो हम फिलिंग बना करके रखे हुए थे टमाटो केचप वाली, उसमें से एक चम्मच फिलिंग को उठाते हुए इसके साइड में हम लंबे लंबे करके इस तरीके से लगा लेंगे।
मैं इस पर आज सब्जी की फीलिंग बनाई हूँ। अगर आपके पास टाइम कम है तो अगर आपके बच्चों को चीज़ खाना पसंद है तो आप चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इस फिलिंग में पनीर को भी कद्दूकस करके इस्तेमाल कर सकते हैं। एक साइड से उठाते हुए फिलिंग को हम ढक देंगे और देखिए बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी सा नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। इतने बैटर से करीबन आप चार से पाँच नाश्ते को बहुत आराम से बना करके तैयार कर सकते हैं। इस नाश्ते को आप टमाटो केचप के साथ या फिर दही के साथ सर्व करें, नाश्ता बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। खासकर ये नाश्ता बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो अगर मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को छोटा सा लाइक कर लीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपने फ्रेंड्स और फैमिली में जरूर शेयर कीजिए।